नमस्कार, टारगेट विद आलोक के 8 PM News Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूँ विवेक मिश्रा। खबरों की शुरुआत करने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर। ब्रिक्स देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक, कोविड 19 से उत्पन्न आर्थिक चुनौतियों से निपटने पर हुई चर्चा। हाल ही में मूडीज ने जारी किया रिपोर्ट, भारत की मौजूदा वृद्धि दर शून्य रहने का लगाया अनुमान। भारत सरकार और एआईआईबी आए साथ, कोविड 19 से निपटने के लिए 500 मिलियन डॉलर के स्वास्थ्य समझौते पर किया हस्ताक्षर। लिपुलेख पर नेपाल और भारत में तनाव बढ़ा, चीन की एंट्री तय। तो आइए खबरों को विस्तार से देखते हैं। कोविड 19 महामारी के मद्देनज़र उत्पन्न आर्थिक चुनौतियों से निपटने के लिए ब्रिक्स देशों के विदेश मंत्रियों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उद्यमियों को सामूहिक सहयोग दिए जाने पर जोर दिया। ब्रिक्स समूह के विदेश मंत्रियों की इस बैठक को रूस द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया गया। भारत और रूस के अलावा चीन, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका के विदेश मंत्रियों ने भाग लिया। भारतीय विदेश मंत्री ने कहा कि कोविड 19 का प्रभाव स्वास्थ्य के साथ वैश्विक अर्थव्यवस्था पर भी है। भारतीय विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर ने कहा कि इन चुनौतियों से निपटने के लिए उद्यमों और विशेषतः सूक्ष्म, लघु और मध्यम यानी micro, small and medium enterprises या एमएसएमई को ब्रिक्स समूह द्वारा सहायता उत्पन्न कराए जाने की आवश्यकता है। बैठक में कोविड 19 के कारण अर्थव्यवस्था को सहारा देने के लिए 15 बिलियन अमेरिकी डॉलर के राहत कोष की स्थापना का निर्णय लिया गया। चीन के वुहान शहर से शुरू होने वाला कोविड 19 वायरस आज पूरी दुनिया में अपना आतंक फैला चुका है, लेकिन दिलचस्प ये रहा कि चीन अब इस महामारी से उबर चुका है, जबकि ब्रिक्स समूह के अन्य देश विशेषकर भारत, रूस और ब्राज़ील में इस महामारी के मद्देनज़र न सिर्फ स्वास्थ्य बल्कि आर्थिक क्षेत्र भी प्रभावित हुआ है। ऐसे में ब्रिक्स देशों द्वारा सामूहिक सहयोग को बढ़ावा देना एक सराहनीय कदम साबित होगा। विभिन्न क्षेत्रों में आपसी सहयोग में वृद्धि के उद्देश्य से 2009 में ब्राज़ील, रूस, भारत और चीन ने मिलकर एक समूह बनाया जिसे ब्रिक्स समूह कहा गया, लेकिन 2010 में दक्षिण अफ्रीका के शामिल होने के बाद इसे ब्रिक्स कहा जाने लगा। आपको बता दें कि ब्रिक्स समूह विश्व के लगभग 26 प्रतिशत भूभाग और तकरीबन 42 प्रतिशत जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं।
इतना ही नहीं, एक हालिया अनुमान के अनुसार 2020 के अंत तक वैश्विक अर्थव्यवस्था में ब्रिक्स देशों की हिस्सेदारी 50 प्रतिशत हो जाएगी। नवंबर 2019 में ब्राज़ील में आयोजित ब्रिक्स के 11वें सम्मेलन में भारतीय प्रधानमंत्री ने अगले 10 वर्ष के लिए विकास के प्रमुख क्षेत्रों की पहचान कर समूह के देशों द्वारा आपसी सहयोग बढ़ाने पर जोर दिया। आने वाला समय आर्थिक दृष्टि से समूह के लिए सकारात्मक भविष्य की ओर इशारा कर रहा है। मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विस के हालिया रिपोर्ट के अनुसार भारत की मौजूदा वृद्धि दर शून्य रहने का अनुमान लगाया है। 8 मई 2020 को मूडीज द्वारा जारी रिपोर्ट में सकल घरेलू उत्पाद कम रहने की मुख्य वजह कोरोना वायरस को बताया गया। मूडीज ने अपने रिपोर्ट में आगे यह भी कहा कि भारत की रेटिंग पर निगेटिव आउटलुक से जोखिम बढ़ रहा है, जिससे आर्थिक संस्थागत मुद्दों के लिहाज से जीडीपी की वृद्धि पहले की तुलना में काफ़ी कम रहेगी। हालाँकि मूडीज ने वित्तीय वर्ष 2021-22 में वृद्धि दर 6.6 प्रतिशत पर पहुँच जाने का अनुमान व्यक्त किया है। बीते महीने के अंत में वर्ष 2020 के लिए जारी मूडीज के एक अन्य रिपोर्ट में जीडीपी वृद्धि दर पहले ही दशमलव दो प्रतिशत कम कर दिया गया था, जो कि अब शून्य है। मूडीज ने आगे कहा कि कोरोना वायरस महामारी के कारण ऊँचे सरकारी ऋण, कमज़ोर सामाजिक और भौतिक ढांचा तथा कमज़ोर वित्तीय क्षेत्र को आगे और भी दबाव का सामना करना पड़ सकता है। आपको बताते चलें कि Moody's Investors Service bond credit की रेटिंग करने वाली कंपनी है, जिसे संक्षेप में मूडीज कहा जाता है। मूडीज की स्थापना 1990 में जॉन मूडी के द्वारा की गई। इसका मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क में है। हाल ही में भारत सरकार और एआईआईबी यानी एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने कोविड 19 से निपटने के लिए 500 मिलियन डॉलर की आपातकालीन स्वास्थ्य समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आपको बताते चलें कि कोविड 19 आपातकालीन उपाय एवं स्वास्थ्य प्रणाली तैयारी परियोजना में विश्व बैंक ने भी एक दशमलव शून्य बिलियन डॉलर की आर्थिक सहायता प्रदान किया है। इस सहायता के प्राथमिक लाभार्थी भारत के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के संक्रमित लोग, जोखिम वाली आबादी, चिकित्सा और सार्वजनिक और निजी परीक्षण केंद्रों के सेवा प्रदाता और भारत में कोविड 19 से निपटने में लगे हुए सार्वजनिक निकाय होंगे।
इस परियोजना को राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, नेशनल हेल्थ मिशन यानी एनएचएम और राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र यानी national centre for disease control NDC के साथ साथ स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय यानी ministry of health and family welfare के अधीन कार्यरत भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी Indian council of medical research ICMR द्वारा क्रियान्वित किया जाएगा। आपको बता दें कि यह पहला अवसर है जब एआईआईबी यानी एशियाई इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक द्वारा भारत के लिए स्वास्थ्य सहायता की पहल की गई है। इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य कोविड 19 के प्रसार को यथासंभव कम करना, पीपीई किट, ऑक्सीजन डिलीवरी प्रणाली और दवाओं की खरीद की मात्रा को बढ़ाना और संक्रमित लोगों का पता लगाने की क्षमता में वृद्धि करना, आईसीएमआर के सहयोग से भारतीय एवं अन्य वैश्विक संस्थाओं में कोविड 19 से जुड़े अनुसंधानों में सहयोग करना जैसे महत्वपूर्ण कार्यों को करना है। यहाँ एक बात ध्यान देने लायक है कि वर्तमान में अधिकांश नए संक्रामक रोग मनुष्य और पशुओं के आपसी संपर्क से होता है, जिनमें एचआईवी एड्स, इबोला, सार्स जैसी बीमारियाँ भी शामिल हैं। ऐसे में इस धनराशि का उपयोग मौजूदा हालत में भविष्य में उभरती बीमारियों का पता लगाने की क्षमता और प्रणाली विकसित करने में सुविधा होगी। गौरतलब है कि एआईआईबी यानी एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक एक बहुपक्षीय विकास बैंक है, जो एशिया और उसके बाहर के सामाजिक और आर्थिक नतीजों में सुधार के लिए एक मिशन के रूप में कार्य करता है। इसने साल 2016 से कार्य करना प्रारंभ किया। यह बहुआयामी निवेश के साथ लोगों, सेवाओं और बाजारों को बेहतर ढंग से जोड़ रहा है, जो समय के साथ अरबों लोगों के जीवन और बेहतर भविष्य का निर्माण करेगा। उत्तराखंड के कालापानी के बाद अब लिपुलेख इलाके को लेकर भारत नेपाल में तनाव बढ़ता जा रहा है। भारत ने कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए शुक्रवार को पिथौरागढ़ धारचूला से लिपुलेख को जोड़ने वाली सड़क का उद्घाटन किया, जिस पर नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री कमल दहल ने कहा कि भारत कूटनीतिक तरीके से सीमा विवाद के हल को नज़रअंदाज कर रहा है। नेपाल के ऐतराज पर भारत ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि यह सड़क पूरी तरह भारत के क्षेत्र में है, इस पर किसी विदेश की आपत्ति नहीं होनी चाहिए। दूसरी तरफ़ नेपाल के विदेश मंत्रालय ने भारत के इस कदम को एक पक्षीय बताया और कहा कि भारत नेपाल को आपसी बातचीत और सहमति से सीमा विवाद को निपटाने का प्रयास करना चाहिए। उसने आगे कहा कि भारत का यह कदम समय से परे है। नेपाल इस मुद्दे को ऐतिहासिक समझौतों, दस्तावेजों, तथ्यों और नक्शे के आधार पर इस मुद्दे को सुलझाने की वकालत कर रहा है।
गौरतलब है कि मई 2015 में भारत और चीन ने लिपुलेख से होते हुए एक व्यापार मार्ग बनाने और उसे विस्तार पर आपसी सहमति दी थी। नेपाल ने भारत पर आरोप लगाया कि भारत कैलाश मानसरोवर लिंक रोड के तहत धारचूला से तिब्बत को जोड़ना चाहता है, जिसके लिए भारत लगातार चीन के संपर्क में है। इसलिए मुद्दे को सुलझाने के लिए नेपाल को यह मुद्दा चीन के सामने उठाना चाहिए, क्योंकि अब यह मुद्दा तीन देशों के बीच का मामला बन गया है। हालाँकि दहल ने इस मुद्दे का अंतर्राष्ट्रीयकरण करने से बचे हैं। दहल चाहते हैं कि यह मुद्दा तीन देश आपस में मिलकर सुलझा लें। पूर्व प्रधानमंत्री दहल नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी के अध्यक्ष हैं, उनको चीन का समर्थक माना जाता और अब अंत में आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर नजर डालते हैं जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। कोविड 19 महामारी के बीच भारत सरकार द्वारा मिशन सागर की शुरुआत की गई। इस मिशन के तहत भारतीय नौसेना का जहाज केसरी खाद्य सामग्री, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन यानी एचसीक्यू, आयुर्वेदिक दवाएँ और चिकित्सक दल के साथ 10 मई 2020 को मालदीव, मॉरिशस, सेशल्स, मेडागास्कर और कोमोरोस के लिए रवाना हो गया है। यह प्रयास भारत द्वारा उसके पड़ोसी देशों के साथ संबंधों को रेखांकित करता है। भारतीय नौसेना का यह जहाज 600 टन सामग्री लेकर मालदीव के पोर्ट ऑफ माले बंदरगाह पहुंचेगा। बीते 9 मई को संपूर्ण विश्व में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया। आपको बता दें कि यह दिवस वर्ष में दो बार मई और अक्टूबर माह के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है। वर्ष 2020 में इस दिवस का मुख्य विषय बर्ड्स कनेक्ट our world रहा है। गौरतलब है कि वर्ष 2006 से ही संकटग्रस्त प्रवासी पक्षियों और उनके आवासों के संरक्षण की आवश्यकता पर जागरूकता उत्पन्न कराने के लिए विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। हाल ही में बॉलीवुड अभिनेत्री और पर्यावरणविद दिया मिर्जा का संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी के भारत में सद्भावना राजदूत के रूप में कार्यकाल को 2022 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। कार्यकाल बढ़ने के बाद दिया मिर्जा संयुक्त राष्ट्र में स्वच्छ वायु, स्वच्छ समुद्र, वन्य जीव संरक्षण और जलवायु परिवर्तन सहित प्रमुख क्षेत्रों में संदेश फैलाने का काम जारी रखेंगी। आपको बता दें कि यूएनईपी की स्थापना 5 जून 1972 को किया गया और इसका मुख्यालय नैरोबी, केन्या में है। दरअसल यूएनईपी संयुक्त राष्ट्र की पर्यावरण संबंधी गतिविधियों का नियंत्रण करता है।
कोविड 19 महामारी के मद्देनज़र इस बार खेल मंत्रालय ने विभिन्न खेल पुरस्कारों के लिए कागजी प्रक्रिया के बजाय ऑनलाइन प्रक्रिया को अपनाया है। आपको बता दें कि राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों में विभिन्न पहलुओं को शामिल करते हुए खिलाड़ियों को देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार प्रदान किया जाता है, जबकि खेलों के प्रशिक्षण में विशेष योगदान देने के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है, जबकि ध्यानचंद पुरस्कार लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए दिया जाता है। विद्युत मंत्रालय के तहत एक केंद्रीय पीएसयू और भारत की सबसे बड़ी बिजली उत्पादन कंपनी एनटीपीसी कोल्डम 2020-21 के लिए देश में सबसे अच्छे पनबिजली स्टेशनों में से एक के रूप में उभरी है। इससे पूर्व 13 अप्रैल 2020 को देश के सबसे बड़े बिजली स्टेशन एनटीपीसी विंध्याचल ने 100 प्रतिशत से अधिक पीएलएफ अर्जित किया। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के वैधानिक निकाय, प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड और भारतीय उद्योग परिसंघ की ओर से आज 11 मई 2020 को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के अवसर पर एक उच्च स्तरीय digital conference rebooting the economy through science and technology and research translation restart का आयोजन किया जाएगा। इसे केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन संबोधित करेंगे। गौरतलब है कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 1999 से मनाया जा रहा है। इस दिवस को 11 मई उन्नीस को पोखरण परमाणु परीक्षण दिवस के उत्सव के रूप में मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम वुमेन इन साइंस रखा गया है। फिलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताइएगा। दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।